हेलो फ्रेंड्स विल्कम तो माई चैनल स्वार्थी देटर्वलर आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे चापुरा फोर्थ और वैगेटर भीच के बारे में यहां पे आपको टॉप टूरिस अट्राक्शन एक ही पॉइंट पो डेखने को मलते हैं वैगेटर बीच इस वन अव दा मोस्ट हापनिंग वीच काफी खूबसूरत बीच है यह सेकेंड लिए चपूरा फोर्थ से सटा हुआ बीच है इसलिए भी इसकी खूबसूरती बढ़ चाती है चपूरा फोर्ट और वैगेटर बीच से पहुँचने के लिए जो बेस्ट वे है हम स्कूटी या बाइक रेंट पे ले सकते हैं और इसलिए बाइरोड जा सकते हैं और इसका रेंट मैक्सिमम 300-600 आपको पढ़ेगा फोर्ट तक पहुचने के लिए आपको थोड़ है फोर्ट तक पहुचने से पहले भी आपको काफी अच्छे अच्छे व्यूज देखने को मिलेंगे और फोर्ट पे पहुचने के बाद आपकी सारी ठकान खतम हो जाएगी इस रीली वरी ब्यूटिफुल चपोरा फोर्ट का नाम चपोरा नदी की वज़े से पढ़ा था जिसका व्यू भी आपको क्लियरली दिखाई देगा ओपर से जो कि काफी खुबसूरत लगता है आपको याद हो का दिल चाहता है मूवी के एक सॉंग की शूटिंग भी यहीं पे हुई थी इसलिए भी चपोरा फोर्ट काफी फेमस है देर इस नो एंट्री फी और इसके ओपन होने का ताइम है मौनिंग 9.30 तू इवनिंग 5.30 उपर पहुचने के बाद आपको बहुत ही खुबसूरत व्यू दिखाई देगा नीचे आपको वागटर बीच क्लियरली दिखाई देगा चपोरा फोर्ट इस फेमस फॉदा संसेट और सो इवनिंग में यहां का मजारा बहुत ही खुबसूरत लगता है वैसे तो फोर्ट से नीचे जाने का भी रास्ता है लेकिन वह काफी लंबा है और यह बेटर रहेगा कि आप डिरेक्ली वैगटर बीच डिरेक्ली जो रूट है बाई रोड पहीं से जाए मुश्किल से 700 मीटर और 800 मीटर की दोरी पर ही वो है उपर से आप फुल व्यू एंजोई कर सकते हैं आपको काफी अच्छा लगेगा उपर कई सारी छोटी छोटी स्टॉल्स भी है जहां पर आप थोड़ा बहुत खाने को भी कुछ ना कुछ मिल जाएगा और यहां से काफ लेट्स कम डाउं तू आपट अब गज व्यू जिट्टर बीच व्यू जखका बीच वैगेटर वीच इसा काफी अपनीग यहां पर काफी सारी स्पोर्ट एक्टिविटीज होती रहती है यह बनाना राइट परसिलेंग जटस्की और गयाने मोर्या पर्ड़ा सिलिंग तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब मैं चानल थैंक्स फो वाचिंग